Hello friends, Home Foods By Chanchal में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Kolkata ka Famous Street Food Jhal Muri। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पे कुरमुरे ले लिए हैं, आप देख सकते हैं ये एकदम कुरकुरे हैं। ये कुरकुरे ही होने चाहिए, अगर थोड़े से भी सीले हुए हुए तो आप इन्हें थोड़ा हल्का सा गर्म कर लीजिए तो ये नॉर्मल हो जाएंगे, एकदम कुरकुरे हो जाएंगे। और मैंने यहाँ पे मिक्स चिवड़ा ले लिया है, फ्रेश कोकोनट ले लिया है, इसे मैंने बारीक कट कर लिया है, सिंगदाना भुना हुआ, यहाँ पे मैंने Kale chane ले लिए हैं, इन्हें मैंने सोक करके रख लिया था। आप चाहें तो स्प्राउट्स वाले भी ले सकते हैं। प्याज, आलू और टमाटर तीनों को मैंने बारीक कट कर लिया है। या मैंने नींबू ले लिया है, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक चम्मच राई का तेल। अगर आप राई के तेल के जगह पे आप अचार का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मेन Ingredients हमारा Jhal Muri Masala। इसमें मैंने एक Teaspoon धनिया, जीरा, sauf, तीन से चार काली मिर्ची और दो से तीन Laung और तीन चार मैंने लाल मिर्चियों को अच्छे से भून लिया था और उसे ठंडा करके पीस लिया था। तो चलिए हम अपनी Jhal Muri बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम एक बड़ा बर्तन ले लेंगे जिससे हमें सभी चीज़ों को मिक्स करने में आसानी होगी। इसमें हम सबसे पहले अपना मिक्स चिवड़ा डालेंगे, प्याज, आलू, Kale chane, टमाटर, नारियल बारीक कटा हुआ, सिंगदाने, हरा धनिया, नमक स्वाद अनुसार और हमारा Jhal Muri Masala एक चम्मच, नींबू, एक चम्मच तेल डालेंगे हम इसमें राई का। इसमें राई का तेल बहुत ज़रूरी है, उसके बिना तो ये बनती ही नहीं है। अब हम पहले हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे अपने कुरमुरे, इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
हमारी झाल मुड़ी बनके तैयार है। चलिए इसे हम सर्व करते हैं। हमारी झाल मुड़ी बनके तैयार है। इसके ऊपर हम थोड़े से सेव डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया। इसे हमने कागज़ में सर्व किया है, जैसे आप स्ट्रीट फूड वाले देते हैं। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। मेरी वीडियो पूरी देखने के लिए thank you. और मेरे channel Home Foods By Chanchal को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल के बटन को दबाना ना भूलेगा। Thank you.